जय माता दी। हीरा हीरा लगभग कौन नहीं जानता है, हर व्यक्ति जानता है कि हीरा बहुत ही महंगा आता है, इतना कॉस्टली कि हम पूरा घर बार बेच दे तब भी खरीद ना सके। लेकिन जिस व्यक्ति की कुंडली में अगर शुक्र देवता की परेशानी होती हो या शुक्र अनुकूल हो उनका लाभ बढ़ाने के लिए, वे हीरा धारण कर सकते हैं। हीरा की अंगूठी आप प्लेटिनम या चांदी में बनवाएं और इसे शुक्रवार के दिन ही धारण करना चाहिए। शुक्र देवता की मुसीबतों से दूर होने के लिए आप हीरा धारण करें। वैसे हीरा का अल्टरनेटिव भी है, वो है वाइट टोपाज। वाइट टोपाज भी शुक्र की अशुभता को दूर करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। हीरा कम से कम दो से ढाई रत्ती का होना ही चाहिए, नहीं तो वो कार्य नहीं करेगा। शुक्रवार के दिन आपको जो आपने हीरे की अंगूठी चांदी या प्लेटिनम में बनवाई है, प्रातःकाल सुबह सुबह अर्थात नौ से लगभग आठ से दस के बीच का टाइम बेटर रहेगा, मतलब सूर्य उदय के दो घंटे बाद आपको विधिवत पूजा करनी है और पूजा करके आपको इसे धारण करना है। लेकिन धारण करने के पहले एक चीज़ और है कि इसको आप नैवेद्य धूप वगैरह दिखा ले और गंगा जल और कच्चे दूध में विसर्जित कर दे कुछ देर के लिए। उसके बाद एक माला ओम शुम शुक्राय नमः का जाप करके इसे धारण कर ले। उसके बाद आपको उन्नीस हज़ार बार उन्नीस हज़ार मंत्र का जाप करना है ओम शुम शुक्राय नमः, ताकि इसमें और शक्ति भर उठे। एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि हीरे के साथ कभी भी माणिक्य, मोती, मूंगा या पीला पुखराज धारण नहीं करना चाहिए, इससे आपको नुकसान होता है। कई लोग वैसे वाइट टोपाज भी धारण करते हैं, जिससे भी उन्हें अच्छा खासा लाभ मिलता है। हीरा बेसिकली सपोर्ट करता है सेक्सुअल पावर को या ग्लैमर को। कई बार ये देखा गया है कि हीरे की अंगूठी पहनने के बाद व्यक्ति बहुत ही आगे चला जाता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपने कितने रत्ती का हीरा लिया है, क्या आपकी कुंडली की सही विवेचना की गई है। इसलिए आप योग्य ज्योतिष को दिखा करके ही हीरा धारण करें। जय माता दी।